आज सबसे बड़े सवाल के ऊपर हम यहाँ पर बातचीत करने वाले हैं, क्या बैंकों में रखा पैसा आपके लिए सेफ है, या अगर आप बैंकिंग शेयर में निवेश कर रहे हैं तो आपका जो निवेश है, किया हुआ पैसा है, वो कितना यहाँ पर सुरक्षित है, उसके बारे में हम बात करेंगे। एक एक बैंक का जिक्र करूंगा और आपको यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ कि आपको यहाँ पर क्या करना चाहिए और कौन से बैंक से निकलना है और कौन से बैंक में आप यहाँ पर इंटर ले सकते हैं और कितना आपका पैसा यहाँ पर सुरक्षित है। अभी हम ये चीज़ बात क्यों कर रहे हैं, आज हम इस बात इसलिए कर रहे हैं, इसके ऊपर बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अमेरिका में एक एक करके दो बड़े बैंक फेल हो गए। एक svb bank जिसके बारे में मैंने आपको बताया था, सिलिकॉन बैंक वैली बैंक था, और दूसरा एक और बैंक यहाँ पर फर्स्ट रिपब्लिक, जिसके बाद क्या हुआ कि अमेरिका के जो यहाँ पर सबसे बड़े टॉप मोस्ट है जो बाइडन, उनको यहाँ पर आना पड़ा और उन्होंने आकर कहा कि वो बैंकों को बेल आउट करेंगे और वो सिर्फ डिपॉजिटर को बेल आउट करेंगे, और उन्होंने कहा कि इन्वेस्टर को वो बेल आउट नहीं करेंगे क्योंकि इन्वेस्टर ने सोच समझ के उसमें निवेश किया था, बैंकों में पैसा लगाया था और अगर वो गिरा है तो वो अपने रिस्क को समझ रहे थे, तो वो इन्वेस्टर को किसी भी प्रकार का एक प्रतिशत की भी मदद नहीं करेंगे। लेकिन जो डिपॉजिटर थे जिन्होंने बैंक में अकाउंट खुलाया था, पैसा रखा था, उसको वो यहाँ पर पूरी तरीके से बेल आउट कर देंगे। दिक्कतें तब शुरू हो गई थी जब svb bank के ब्रांचेज में लोग जाकर, अमेरिका के लोग जाकर बोल रहे थे हमको हमारा पैसा निकालो, और उनके पास पैसा देने के लिए नहीं था। तो ये एक सबसे बड़ी दिक्कत हुई थी। ऑनलाइन बैंकिंग बिल्कुल बंद कर दिया गया था, जिसके बाद डिपॉजिटर पैनिक में आके बैंक के ब्रांचेज में गए थे, जहां पर बैंक के ब्रांचेज ने पुलिस तक को यहां पर बुला दिया, जिसके बाद जो बाइडन को यहां पर सामने आना पड़ा। तो अब अपन बात करते हैं कि भारत में कितने बैंक सुरक्षित है और क्या बैंकों में रखा पैसा आपका सुरक्षित है और क्या बैंकिंग शेयर में आपको निवेश करना चाहिए या फिर यहाँ पर नहीं करना चाहिए। तो इसके लिए मैंने पूरी के पूरे बैंकों की एनुअल रिपोर्ट पढ़ी है। हालांकि बैंकों का वैल्यूएशन थोड़ा अलग होता है, उसमें आरओई नहीं होता, आरओए होता है, बहुत सारे फैक्टर होते हैं जिसकी वजह से वैल्यूएशन निकलती नहीं है। लेकिन जहाँ तक हमने रिपोर्ट को पढ़ा, रिसर्च किया, एनालिसिस किया, उसमें हम बैंकों को सौ में से यहाँ पर रेट करे हैं सेफ्टी मेजर के हिसाब से कि कौन सा बैंक कितना सेफ है। और एक एक करके मैं बैंक आपको बताऊंगा, प्राइवेट बैंक और पीएसयू बैंक कितना सेफ है सौ में से जिसका नंबर ज़्यादा रहेगा, जैसे सौ में से पंचानवे मतलब आपका पंचानवे प्रतिशत पैसा सेफ है, कितना पैसा सुरक्षित है और बैंकों का एनुअल रिपोर्ट किस प्रकार से है। और अगर आप डिपॉजिटर है तो भी आप ये रेटिंग देखिएगा जो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ, और अगर आप निवेशक है, उस बैंक में पैसा लगाना चाहते हैं, शेयर खरीदना चाहते हैं तो भी आप यहाँ पर लगा सकते हैं। सबसे पहले एक बहुत ज़रूरी एडवाइस आपको देना चाहूँगा, आपको आ, लेना है तो आप इसे अच्छे तरीके से लीजिए और अगर नहीं लेना है तो भी अच्छे तरीके से इसे आप रिजेक्ट कर सकते हैं, सबका अपना ओपिनियन है। इस वक्त करंट सिचुएशन में आप सिर्फ बड़े बैंक के साथ जाएं, मैं आपको यही बताऊंगा। और इंटरेस्ट रेट काफ़ी हाई चल रहा है इसीलिए, और जितने भी स्मॉल बैंक है या स्मॉल फाइनेंसिंग बैंक है जो रूरल साइड में ज़्यादा यहाँ पर फाइनेंस कराते हैं, स्मॉल बैंक है, इन सब में आप दो या तीन लाख या ज़्यादा से ज़्यादा मैं कहूँगा पाँच लाख, इससे ज़्यादा पैसा ना रखें छोटे बैंकों में। जितना भी आपका बड़ा पैसा है वो बड़े बैंकों में रखें, जैसे S B I, H D F C, I C I C I, ताकि आर बी आई उस बैंक को बेल आउट कर पाए। देखिए होता क्या है, स्मॉल फाइनेंस बैंक और बाकी बैंक क्या होते हैं, ये सीधा आर बी आई से कनेक्टेड नहीं होते, ये कनेक्टेड होते हैं छोटे बैंक से, फिर उससे बड़े बैंक से, फिर उससे बड़े बैंक से, फिर आरबीआई। तो आरबीआई इन तक डायरेक्ट नहीं पहुंच पाता है, तो आरबीआई क्या करता है, रिस्ट्रिक्शन लगा देता है। तो ये आप क्या करोगे कि आपका पैसा वहां पर फंसेगा। और आरबीआई से जिनका डायरेक्ट कांटेक्ट रहता है तो आरबीआई बताता भी नहीं है कॉमन डिपॉजिटर को, और आरबीआई बेल आउट कर देता है। बैंकिंग सिस्टम ऐसे चलता है। इसीलिए मैंने आपको एक छोटा सा चीज़ बताया। चलिए एक एक करके मैं आपको बैंक बताता हूँ और उसका यहाँ पर सेफ्टी रेटिंग हम लोग यहाँ पर देखते हैं। तो मैं आपको एक एक करके रेटिंग बताता हूँ। देखिए रेटिंग जो है ये मैं अपने अकॉर्डिंग अपने एनुअल रिपोर्ट को जो मैंने पढ़ा है ये मेरे अनुसार है, किसी भी क्रेडिट क्रेडिट रेटिंग एजेंसी की रेटिंग नहीं है, ठीक है। तो ये आपको मैं शुरू में बता रहा हूँ, आप इसे जैसे चाहे एक्सेप्ट कर सकते हैं और रिजेक्ट कर सकते हैं, ये मेरे ऊपर मेरे द्वारा दिया गया है और मैं क्या सोचता हूँ ये मेरा अपना पर्सनल ओपिनियन है। और डिपॉजिटर हो, चाहे आप बैंक में अकाउंट खुलाना चाह रहे हो, चाहे बैंक में आपके पैसे हो, या फिर आप बैंक में निवेश करना चाह रहे हो, ये चारों ही चीज़ में ये यहाँ पर काम में आएगा। तो चलिए सबसे पहला बताता हूँ आपके काम में आएगा और आप यहाँ पर सालों तक काम में आएगा। तो जो सबसे पहला है, क्योंकि हमने स्टडी में मैंने यहाँ पर दो तीन साल का एनुअल रिपोर्ट यहाँ पर देखा है और चीज़ों को समझा है, तो जो सबसे पहला है प्राइवेट बैंक के बारे में अपन बात कर लेते हैं, H D F C bank. H D F C bank अगर हमारा सेफ्टी मीटर के हिसाब से देखें तो आपको 81 पॉइंट्स दिखा रहा है। दूसरा I C I C I bank safety meter के हिसाब से 79 यहाँ पर दिखा रहा है। कोटक बैंक 73 दिखा रहा है एनुअल रिपोर्ट देखने के बाद में। एक्सिस बैंक 69 दिखा रहा है। इतने प्रतिशत पैसे आपके सेफ है, आप निवेश करना चाहते हैं तो इतना आप प्रतिशत आपको कैपिटल सेफ्टी मिलेगा, और बैंक अकाउंट खुलाना चाहते हैं तो भी आपको ये देखने को मिलेगा। तो तीनों हिसाब से इंडसलैंड बैंक आपको यहाँ पर जो है वो 17 दिखा रहा है सेफ्टी मीटर में, तो आपके लिए अलर्ट वाली बात है। आईडीबीआई बैंक 31 दिखा रहा है, यस बैंक 15 दिखा रहा है। याद करिएगा यस बैंक हमने आपको पहले ही बताया था कि ये बैंक जो है ऐसा हो जाएगा और 10-20 रुपए का शेयर आएगा जब ये 300 रुपये चल रहा था, और बिल्कुल वैसा ही हुआ, 2-3 साल में समय लगा लेकिन आ गया 10 रुपए में। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक 19 दिखा रहा है हमारे रेटिंग मीटर में, बंधन बैंक 20 दिखा रहा है हमारे रेटिंग मीटर में, फेडरल बैंक 40 दिखा रहा है हमारे रेटिंग मीटर में, सिटी यूनियन बैंक 60 दिखा रहा है हमारे रेटिंग मीटर में, सीएसबी बैंक 49 दिखा रहा है हमारे रेटिंग मीटर में। तो आपको मैं बताते गया हूँ एक एक बैंक आप देखते जाइए, आगे चलते जाएंगे, पीएसयू भी जाएंगे और आप यहाँ पर नोट करते जाइए कि आपका बैंक कहाँ पर कितना नंबर पा रहा है। आरबीएल बैंक बहुत ही कंट्रोवर्सी आपका स्टॉक प्राइस रहा है यहाँ पर, वॉलेटाइल 27 नंबर हमारे तरफ से दिया जाता है। जेके बैंक को 30 दिया जाता है, अगर 50 से कम है तो डेंजर वाली बात है। South India bank 37, Ujjivan small finance bank 21। जैसा कि मैंने बताया स्मॉल फाइनेंस बैंक का कम आएगा, क्योंकि आपको वैसे शुरू में ही मैंने आपको बता दिया था कि हम बहुत सारी चीज़ें देखें कि क्या बेल आउट हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, एनुअल रिपोर्ट कैसा है। डीसीबी बैंक 41 और धनलक्ष्मी बैंक 23। तो अगर आप करना चाहते हैं शेयरों में निवेश तो उसके लिए चाहिए होगा आपको एक डीमेट अकाउंट, और डीमेट अकाउंट जो मैं आपको बताऊंगा वो है सबसे बेस्ट, क्योंकि यहाँ पर आपको किसी भी प्रकार का कोई भी ब्रोकरेज लाइफ लॉन्ग नहीं लगने वाला है। तो आप यूज़ कर सकते हैं एम स्टॉक का डीमेट अकाउंट, जो कि बैक्ड है मिराए एसेट के तरफ से। एम स्टॉक यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो वन मिलियन से ज़्यादा ट्रेड्स इसमें सिंगल डे का रिकॉर्ड है। इसके अलावा यहाँ पर 1.4 लाख से ज़्यादा कस्टमर्स इनके पास ऑलरेडी है, 73% एक्टिव क्लाइंट्स है, 155 करोड़ प्लस का इनका यहाँ पर एमटीएफ बुक है। यहाँ पर आपको मार्जिन ट्रेड फैसिलिटी मिल जाएगी जो कि पूरे इंडस्ट्री में सबसे लोएस्ट है। आप इसमें stock market में Delivery ले सकते हैं, Intraday कर सकते हैं, फ्यूचर एंड ऑप्शन ले सकते हैं, सारी facility, currency, mutual fund, IPO सब चीज़ आपको यहाँ पर मिल जाएगा बिल्कुल Zero Brokerage के साथ। किसी भी प्रकार का कोई भी हिडन फीस यहाँ पर नहीं है। और अगर आप अच्छे तरीके से डीमेट अकाउंट वाइसली चूज करते हैं तो आप अपना बहुत सारा पैसा बचा सकते हैं एम स्टॉक के साथ में। जैसे कि यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कैलकुलेटर में, अगर आप यहाँ पर बीस रुपये दे रहे हैं फ्यूचर एंड ऑप्शन में पर ऑर्डर का, बीस रुपये खरीदने के लिए, बीस रुपये बेचने के लिए, और आप डेली ऑर्डर यहाँ पर मान लीजिए दस लगा रहे हैं, तो आप यहाँ पर साल का फोर्टी एट थाउजेंड रुपीज़ यहाँ पर बचा सकते हैं, फोर्टी एट थाउजेंड साल का। तो ये बहुत बड़ा अमाउंट होता है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे महीने के हज़ारों रुपए आप यहाँ पर एम स्टॉक के साथ में यहाँ पर बचा सकते हैं। इनकी प्राइसिंग की अगर मैं आपके साथ यहाँ पर बात कर लूँ तो किस प्रकार से इसका प्राइसिंग है वो आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए एम स्टॉक में आपको दो प्लान मिल जाएगा, एक ट्रिपल नाइन वाला और एक वन फोर नाइन वाला। मेरी माने ट्रिपल नाइन वाला बेस्ट प्लान है, क्योंकि अगर आप ट्रिपल नाइन के साथ में अपना डीमेट अकाउंट खुलाते हैं तो आपको Zero Brokerage लाइफ लॉन्ग मिलेगा। आपका जितना मन है आप Intraday करें, फ्यूचर एंड ऑप्शन करें, Delivery करें, किसी भी प्रकार का कोई भी आपको पैसा नहीं लगेगा, Zero Brokerage फॉर लाइफ हो जाएगा। प्लस अगर आप ट्रिपल नाइन का और जाते हैं एडिशनल तो आपको life time annual maintenance fee भी यहाँ पर किसी भी प्रकार का नहीं लगेगा। दूसरा प्लान है वन फोर्टी नाइन का, अगर आप लॉन्ग टर्म यहाँ पर Delivery यूज़ करते हैं तो आप यहाँ पर ये प्लान ले सकते हैं। मेरे हिसाब से ट्रिपल नाइन वाला प्लान यहाँ पर बेस्ट रहेगा। तो जाइए एम स्टॉक के साथ अपना डीमेट अकाउंट खुलाइए। एम स्टॉक की जो लिंक है वो मैंने आपको यहाँ पर नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। पीएसयू बैंक की यहाँ पर बात कर लेते हैं। पीएसयू बैंक में सबसे ज्यादा सेफ है और बैंकों में नंबर वन पे है वो है यहाँ पर एसबीआई 93 पॉइंट्स के साथ। देखिए यहाँ पर अगर आप देखेंगे, अगर आप डिपॉजिटर है, खाता खुलाना चाहते हैं और आपके पैसे सेफ है, तो सबसे ज़्यादा आपको एसबीआई में ही यहाँ पर सेफ्टी मिलेगा। हाँ, वैल्यूएशन वाइज अगर आप निवेश करने की सोच रहे हैं तो अभी काफ़ी ज़्यादा ओवर वैल्यूड है, लेकिन सेफ्टी वाइज 93 मार्क्स हमारे रेटिंग के हिसाब से आ रहा है। और आरबीआई अगर बेल आउट भी करता है, कुछ चेंजेस भी होते हैं, तो सबसे पहले यहाँ पर एसबीआई को यहाँ पर करता हुआ दिखाई देगा। दूसरा बैंक ऑफ बड़ौदा है 80 मार्क्स के साथ में। तीसरा है सेफ्टी पैरामीटर में पंजाब नेशनल बैंक 70 मार्क्स इसे मिले हैं यहाँ पर 70 प्रतिशत आपके कैपिटल सेफ्टी के हिसाब से। और केनरा बैंक में 69 परसेंट आपको सेफ्टी यहाँ पर मिलेगी। यूनियन बैंक में 41 परसेंट सेफ्टी है, आईओबी में 31 परसेंट सेफ्टी है, यूको बैंक में 33 परसेंट सेफ्टी है, बीओआई में 65 परसेंट सेफ्टी है और सीबी में आपको 53 परसेंट की सेफ्टी मिली है। ये पीएसयू बैंक है। अब देखिए मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूँ कंक्लूजन, अगर जो बैंकों की लिस्ट मैंने आपको बताई है और अगर आपका बैंक यहाँ पर पचास पचास परसेंट से कम में आ रहा है सेफ्टी मेजर के हिसाब से, तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से एक बार सलाह लें, डाइवर्सिफाइड करें, दूसरे जगह पे बैंक अकाउंट खुलाने की कोशिश करें और अपने पैसे को अलग-अलग जगह पर रखने की कोशिश करें, क्योंकि 50% से नीचे मार्क्स हमारे हिसाब से यहाँ पर बिलो पार, बिलो एवरेज है और फाइनेंशियल रिस्क काफ़ी ज़्यादा है उसमें और आपको ज़रूरत है डाइवर्सिफिकेशन की। अगर 50 से ज़्यादा है आपके बैंक में, यहाँ पर आप हमने जो बैंक आपके साथ डिस्कस किया है उसमें 50% से ज़्यादा है सेफ्टी मेजर्स, तो आपको ज़्यादा यहाँ पर चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। 80-90 से ज़्यादा है तो, तो बिल्कुल आप बिल्कुल कोई भी आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, short term as well as long term. तो ये थी पूरी की पूरी बैंकों की लिस्ट सेफ्टी मेजर्स के हिसाब से। उम्मीद है आप सबको पसंद आई होगी। ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो को लाइक करें। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो के साथ में।
Investments in securities markets are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.